हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूँ आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Applied Chemistry का third unit engineering materials. And previous class में हम लोगों ने बात किए थे वैरायटीज़ ऑफ आयरन के बारे में, जहाँ पे हम लोगों ने pig iron, cast iron and wrought iron के बारे में डिस्कस कर लिए थे। सिर्फ बच गया था स्टील, ठीक है। तो आज हम लोग स्टील के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल प्रोसेस वैसा ही रहेगा क्योंकि थियोरेटिकल क्लास है, तो मैं आपको पूरा स्क्रीन पे दिखाऊंगा, ठीक है। वहाँ से आप नोट कर लीजिएगा, बाकी मैं आपको यहाँ से समझा दूंगा, ठीक है। तो देखो आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा स्टील। क्या कहा गया है, it is an alloy of iron and carbon and is generally manufactured from cast iron by three process. एक तो आपका बेसेमर प्रोसेस होता है, एक तो आ, दूसरा होता है एलडी प्रोसेस एंड तीसरा होता है ओपन हर्थ प्रोसेस, ठीक है। तो स्टील क्या है दोस्तों, स्टील आयरन एंड कार्बन का एक एलॉय होता है, ठीक है। एलॉय क्या है इसको हम लोग नेक्स्ट आगे डिस्कस करेंगे, ओके। तो आप फिलहाल ये जान के रखिए कि जो स्टील है वो आयरन एंड कार्बन का एक एलॉय है एंड जिसको जनरली कास्ट आयरन से मैन्युफैक्चर किया जाता है तीन प्रोसेस के सहारे, Bessemer process, LD process and open hearth process, ठीक है। Then उसके बाद steel has carbon lower than cast iron and greater than wrought iron. तो रॉट आयरन से ज़्यादा कार्बन स्टील पे होता है लेकिन कास्ट आयरन से कम होता है, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा है कि रॉट आयरन में सबसे कम कार्बन का अमाउंट रहता है, तो उसके थोड़ा सा ऊपर रहता है क्या, स्टील का, ठीक है। लेकिन कास्ट आयरन में जितना कार्बन अमाउंट रहता है उससे कम ही रहता है स्टील में, ओके, ठीक है ना। मतलब कार्बन के अमाउंट के हिसाब से अगर हम लोग देखें स्टील में, steel wrought iron and cast iron के बीच में होता है, ठीक है। कास्ट आयरन से कम होता है लेकिन रॉट आयरन से ज़्यादा होता है, ओके। Then उसके बाद in steel carbon is mainly present as iron carbide, ठीक है। It is hard and elastic. जो स्टील होता है दोस्तों वो आपका हार्ड होता है एंड इलास्टिक भी होता है, ठीक है। इलास्टिक, इलास्टिसिटी क्या होता है ये हम लोगों ने फिजिक्स में डिस्कस किया था, तो आप सभी ने फिजिक्स का क्लासेस देखे होंगे। तो पोपा कहाँ पे डिस्कस किए थे, प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में, ठीक है। इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी मटेरियल का एक प्रॉपर्टी होता है, ठीक है ना। Then उसके बाद the properties of steel depends on its carbon content, ठीक है। The properties of steel depend upon its carbon content. तो स्टील का क्या प्रॉपर्टी रहेगा, कितना हार्ड रहेगा, कितना, अ, ये इलास्टिक नेचर का रहेगा, ये डिपेंड करता है कि स्टील में कितना कार्बन कंटेंट है, ठीक है। स्टील में अगर ज़्यादा कार्बन होता है तो वो हार्ड हो जाएगा, ओके, ठीक है ना। अगर कम होता है तो फिर वो सॉफ्ट स्टील हो जाएगा, सॉफ्ट स्टील हो जाएगा, ओके। देखो यहाँ पे लिखा है soft steel content carbon up to 0.25%, ठीक है, मतलब 0.25% तक अगर कार्बन रहता है तो फिर उसको हम लोग कहते हैं soft steel. And mild steel क्या है दोस्तों, 0.25 से 0.5% कार्बन अगर होता है तो उसको हम लोग माइल्ड स्टील कहते हैं। एंड, um, तीसरा है हार्ड स्टील, अगर 0.5 से ज़्यादा होता है, 0.5 से लेके 1.5% तक कार्बन प्रेजेंट होता है तो उसको हम लोग हार्ड स्टील में कन-, अ, मानते हैं, ठीक है। चलो अभी नेक्स्ट स्लाइड में चले आते हैं। ले-, नेक्स्ट स्लाइड में क्या है देखो दोस्तों, कहा गया है यूजेस ऑफ स्टील, ठीक है। यूजेस ऑफ स्टील क्या है, स्टील का हम लोग कहाँ पर पे यूज़ करते हैं। Steel are generally use for making machine parts, ठीक है। जितने भी मशीन है या फिर जितने भी इंजन आप लोग देखते होंगे उसमें ज़्यादातर हम लोग स्टील का यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड बीम सेक्शन के लिए जो ब्रिज होते हैं दोस्तों, जो ट्रस ब्रिज होते हैं, रेलवे के जो जितने भी ब्रिज होते हैं वहाँ पे, अ, जो बीम होते हैं, बीम या फिर कॉलम कुछ भी कह लीजिए, ओके, तो उसमें यूज़ होता है आपका क्या, स्टील, ठीक है। देन उसके बाद टूल्स में, tools, knives, razors, household utensils etcetera, जितने भी टूल्स हम लोग यूज़ करते हैं, रेंच, जैसे कि मान लीजिए रेंच, रेंच भी किससे बनता है, स्टील से बनता है, ठीक है। नाइव्स जो चक्कू होता है, ओके, वो भी क्या स्टील से ही बनता है। रेजर्स, रेजर्स तो आप लोगों ने देखे होंगे, ठीक है, तो रेजर्स भी बनता है स्टील से। देन हाउस होल्ड यूटेंसिल्स, घर के कुछ बर्तन वो भी स्टील के बनते हैं, ठीक है। मतलब बहुत जगह पे स्टील का यूज़ देखा जाता है। चलो उसके बाद बताया गया है नेसेसिटी ऑफ मैन्युफैक्चरिंग स्टील। तो स्टील हम लोग क्यों मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर करते हैं, मैन्युफैक्चर करने का ज़रूरत क्या है। तो देखो, pig iron contains lot of impurities due to which it cannot be used for machine and industrial construction, ठीक है। तो पिग आयरन में ज़्यादातर इम्प्योरिटीज़ होने के वजह से हम लोग उसको मशीन पे या फिर इंडस्ट्रियल काम पे यूज़ नहीं कर सकते। So pig iron is refined and mixed with desired element in definite proportion to make steel, ठीक है। तो देखो आयरन के जितने बाकी रूप है, पिग आयरन, कास्ट आयरन या फिर रॉट आयरन, उन सभी आयरन के रूप को हम लोग जहाँ पे यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है, वहाँ पे हम लोग स्टील को यूज़ करेंगे, ठीक है ना, ओके, स्टील को यूज़ करेंगे क्योंकि स्टील को आपका स्टील का जो बनाने का जो खर्चा है वो कहीं ना कहीं रॉट आयरन से कम होता है, ठीक है ना। दैट इज़ वाई हम लोग रॉट आयरन को हर जगह पे यूज़ नहीं करते हैं, ओके, इकोनॉमिक बनाने के लिए, ओके, उस उससे हम लोग स्टील का यूज़ करते हैं। ज़्यादातर देखिएगा आप स्ट्रक्चर में जो बड़े-बड़े स्ट्रक्चर होते हैं वहाँ पे हम लोग स्टील का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया नेसेसिटी ऑफ मैन्युफैक्चरिंग स्टील, क्योंकि पिग आयरन में एंड कास्ट आयरन में इम्प्योरिटीज़ बहुत ज़्यादा होते हैं एंड, uh, मशीन या फिर इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन के लिए हम लोग उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। दैट इज़ वाई हमें ज़रूरत था एक नए टाइप ऑफ एलिमेंट, सॉरी नए टाइप ऑफ मेटल का, जिसको हम लोग इन सभी पर्पस में यूज़ कर सकें, ठीक है। तो पिग आयरन के साथ या फिर कास्ट आयरन के साथ, अ, जो जितने भी डिजायर्ड एलिमेंट है, हम लोग जितना उसका स्ट्रेंथ चाहते हैं, जितना प्रॉपर्टी जो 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 प्रॉपर्टी चाहते हैं, ठीक है, उस सभी के लिए जो जो, अ, आपका एलिमेंट ऐड करना होगा उससे हम लोग उसको ऐड करके बनाते हैं एक नया सा मेटल, दैट इज़ कॉल्ड आपका स्टील, ठीक है। नया सा एक, not metal, that is metal alloy, okay, वो होगा आपका स्टील। तो ये है नेसेसिटी ऑफ मैन्युफैक्चरिंग स्टील, फटाफट से इसको लिख लीजिए। तो उसके बाद बात करेंगे, देखो नेक्स्ट स्लाइड में क्या कहा गया है, व्हाट इज स्पाइजलेशन, ठीक है। तो spigelation is an alloy of iron, manganese and carbon. तो ये क्या होता है, iron and manganese and carbon का एलॉय होता है। It is needed in the manufacturing of steel. तो स्टील को प्रोडक्शन करने के लिए, मैन्युफैक्चर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। It fulfil the need of carbon in the manufacture of, uh, manufacturing process, ठीक है। मतलब स्टील जब हम लोग मैन्युफैक्चर करेंगे तब कार्बन का थोड़ा बहुत नीड हमें आता है, कार्बन का ज़रूरत होता है, तो उसको फुलफिल करने के लिए ये वाला एलॉय वहाँ पे डाला जाता है, ठीक है। ये वाला एलॉय वहाँ पे यूज़ किया जाता है क्योंकि यहाँ पे कार्बन प्रेजेंट है एंड यही कार्बन वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए काम पे लगाता है। तो ये होता है आपका स्पाइजलेशन, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे चले जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है, alloy steel, okay, alloy steel, ठीक है। Ordinary steel is an alloy of iron and carbon, ठीक है। जो ऑर्डिनरी स्टील हम लोग यूज़ करते हैं वो आयरन एंड कार्बन का एक एलॉय है। If one और more of the special element like, जैसे कि आपका मैंगनीज हो गया, chromium, nickel, okay, vanadium, silicon, ये जो एक्स्ट्रा स्पेशल एलिमेंट है इसको अगर हम लोग ऐड करेंगे ऑर्डिनरी स्टील के साथ सही प्रोपोर्शन में, तो क्या होगा, steel with various specific properties are obtained. तो यहाँ से स्टील का वेरियस प्रॉपर्टी जो है वो उसको हम लोग, अ, वो मिलता है हमें, ठीक है। They are called alloy steel.
तो एलॉय स्टील क्या है दोस्तों? एलॉय स्टील देखो, ऑर्डिनरी जो स्टील है वो आयरन एंड कार्बन का एक एलॉय होता है, लेकिन हमें अगर उसके अलावा कोई और प्रॉपर्टीज़ चाहिए, और प्रॉपर्टीज़, ठीक है, और प्रॉपर्टीज़ कि हमारा जो स्टील होगा वो ऐसा होगा, इस ये प्रोटेक्शन करेगा, वो देगा, वो होगा, ठीक है, तो उसके लिए स्पेशल टाइप ऑफ, अ, एलिमेंट हमें ऐड करना होता है, स्पेशल कुछ एलिमेंट्स और भी ऐड करना होता है, जैसे कि मैंगनीज, क्रोमियम हो गया, निकल, वैनाडियम, सिलिकॉन, ये सारे ये सारे एलिमेंट्स हमें ऐड करना होता है। क्यों? क्योंकि हम लोग और भी ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ चाहते हैं उस स्टील से। तो इसको मिलाने के बाद जो हमें स्टील मिलता है उसको हम लोग कहते हैं एलॉय स्टील, ठीक है ना। ओके, देन उन कहा गया है स्पेशल और alloy steels are generally prepared in electric furnace from steel scrap by adding special alloying elements. Example of alloy steel are stainless steel, chrome steel, chrome steel को हम लोग क्रोमियम स्टील भी कहते हैं, इनवर, निकेल स्टील etc. ठीक है, तो देखो एलॉय स्टील को जनरली कहाँ पे बनाया जाता है? इलेक्ट्रिक फर्नेस पे, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी के सारे जो फर्नेस चलता है उसमें हम लोग बनाते हैं एलॉय स्टील को, ठीक है। And from steel scrap, steel scrap का बोले क्या, जो ऑर्डिनरी स्टील है, आयरन एंड कार्बन का जो एलॉय है ऑर्डिनरी स्टील, उसको हम लोग टुकड़े टुकड़े में काटते हैं, उसका स्क्रैप बनाते हैं, बहुत ही टुकड़ा टुकड़ा बनाते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद वहाँ पे हम लोग स्पेशल एलोइंग एलिमेंट, जैसे कि मैंने बताया मैं मैंगनीज, क्रोमियम, निकेल, वैनाडियम, सिलिकॉन, जो भी हमें चाहिए वो हम लोग उसके बाद ऐड करते हैं। ऐड करने के बाद हमें स्टील, हमें स्पेशल टाइप ऑफ स्टील मिल जाता है, ठीक है। तो एग्जांपल जैसे कि स्टेनलेस स्टील जो कि हम लोग बर्तन जनरली यूज़ करते हैं, ठीक है ना, वो ग्लास या फिर आपका जो थाला हो गया वो हम लोग क्या से यूज़ करते हैं, वो उसके लिए स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील में आपका रस्टिंग नहीं होता है, ठीक है ना। देन क्रोम स्टील, इन्वर हो गया ऐसा एक, निकल स्टील, तो ये हो गया आपका एलॉय स्टील, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे चले आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है, स्टेनलेस स्टील के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। देखो stainless steel is the name of a family of alloy steel that resist rust and other forms of corrosion. तो स्टेनलेस स्टील में क्या होता है कि ये आपका रस्टिंग को, रस्टिंग को क्या करता है, रेजिस्ट करता है, मतलब इसमें रस्टिंग नहीं होता है। ओके, इसमें आपका रस्टिंग नहीं होता है। And other form of corrosion, मतलब किसी भी तरह से इस, ये आपका क्या नहीं, कोरोड नहीं हो जाता है, ये इसमें कोई तरह का क्षय, ठीक है, नहीं होता है।
ओके, ये बिल्कुल वैसा ही रहता है जो कि थाली होता है ना, जो हम लोग होटल पे या फिर जिसमें हम लोग खाना खाते हैं, ओके, तो वो थाली जनरली स्टील का ही होता है, ठीक है ना। ओके चलो, क्योंकि ये एक स्पेशल टाइप ऑफ स्टील है जिसमें कोई किसी भी तरह का कोरोसन नहीं होता है, रस्टिंग भी नहीं होता है। जैसे कि लोहे में तो आपका रस्टिंग हो जाता है, लेकिन स्टील में, स्टेनलेस स्टील में रस्टिंग नहीं होता है। They show remarkable strength and ductility and are unique in general resistance to weather and to most corrosive, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या है, जो स्टेनलेस स्टील है वो आपका एक सही तरह का स्ट्रेंथ शो कराता है, इसमें डक्टिलिटी भी होता है एंड आपका इसमें क्या मॉइस्चर का कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। मॉइस्चर आपका बारिश का मौसम हो या फिर ठंडे का सूखा का मौसम हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इसमें, ओके। एंड जो दूसरे कोरोसिव भी है वो, वो भी इसको ज़्यादा इफेक्ट नहीं देता है, हानि नहीं पहुंचाता है। देन उसके बाद most stainless steel used in home are highly polished with a silvery appearance, but they do not need this finish to resist corrosion. मतलब हम लोग जितने भी स्टेनलेस स्टील के चीज़ें घर में यूज़ करते हैं तो उसको पॉलिश, हाईली पॉलिश किया जाता है, बहुत ही अच्छे से उसको पॉलिश किया जाता है एंड जनरली वो सिल्वरी अपीयरेंस का होता है। सिल्वर जो रूपा होता है, ठीक है, उसका कलर कैसा होता है, देखो ये वाला, बिल्कुल ये वाला कलर होता है स्टील का, ठीक है, इसी तरह का कलर होता है। लेकिन कोरोसन को रोकने के लिए पॉलिश नहीं चाहिए, ठीक है, पॉलिश के बिना भी स्टील आपका क्या कर सकता है, आपका कोरस, कोरोसन को रेजिस्ट कर सकता है, ओके, ठीक है ना। चलो तो चलो अभी नेक्स्ट पे बात करते हैं। नेक्स्ट पे बात करेंगे स्पॉन्ज आयरन के बारे में। अभी ये स्पॉन्ज आयरन क्या होता है, स्पॉन्ज तो हम लोगों ने देखा है, तो आयरन भी स्पॉन्ज जैसा होता है क्या? ऐसा नहीं है, सिर्फ इसका नाम ही है स्पॉन्ज आयरन। देखो कहा गया है sponge iron also called direct reduced iron is the product created when iron ore is reduced to metallic iron, usually with some kind of carbon, uh, at temperature below the melting point of iron. This results a spongy mass sometimes called a bloom, consisting of mix of incandescent wrought iron and slag. तो स्पॉन्ज आयरन क्या होता है दोस्तों, देखो स्पॉन्ज आयरन को हम लोग डायरेक्ट रिड्यूस प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, मतलब डायरेक्ट इसको रिडक्शन करने के बाद, ठीक है, ओर को रिडक्शन करने के बाद जो प्रोडक्ट हमें मिलता है उसको हम लोग स्पॉन्ज आयरन कह सकते हैं, ठीक है। ओके, रिडक्शन कैसे करते हैं, अगर हम लोग कार्बन से करते हैं, जैसे कि आयरन के रिडक्शन में हम लोगों ने देखा था चारकोल का हम लोग यूज़ करते हैं, चारकोल एंड लाइमस्टोन। तो चारकोल से अगर हम लोग रिडक्शन करते हैं, कार्बन से रिडक्शन करते हैं, तो वहाँ से जो डायरेक्ट हमें रिड्यूस प्रोडक्ट मिलता है उसको हम लोग स्पॉन्ज आयरन कह सकते हैं, ठीक है ना।
क्योंकि क्योंकि यहाँ पे जो मास हमें मिलेगा, जो आयरन हमें मिलेगा वो थोड़ा सा स्पॉन्ज जैसा ही होगा। ओके, ठीक है ना, स्पॉन्ज पूरा प्योर स्पॉन्ज जैसा नहीं होगा, लेकिन स्पॉन्ज जैसा ही कुछ मिलेगा, ये उतना हार्ड नहीं होगा। एंड इसमें थोड़ा बहुत आपका स्लैग भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये होता है आपका स्पॉन्ज आयरन। ओके, चलो यूजेस ऑफ स्पॉन्ज आयरन क्या है। Sponge iron is used as a raw material in making steel in electric arc furnace and induction furnace. Okay, तो स्पॉन्ज आयरन का मेनली यूज़ क्या है, इसको स्टील मैन्युफैक्चर के लिए यूज़ किया जाता है, स्टील मैन्युफैक्चरिंग के लिए इसको यूज़ किया जाता है। इसीलिए हम लोग स्पॉन्ज आयरन को पढ़ रहे हैं, क्योंकि इसका काम है स्टील मैन्युफैक्चरिंग पे, स्टील मैन्युफैक्चरिंग पे इसको हम लोग काम पे लगाते हैं। चलो हो गया स्पॉन्ज आयरन के बारे में। अभी देखो उसके बाद चले आते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, rusting of iron and its prevention. तो आयरन पे हम लोग जानते हैं कि आयरन पे क्या होता है दोस्तों, रास्टिंग होता है आयरन पे। उसको आ, हिंदी में क्या कहता है मुझे पता नहीं, लेकिन ब्राउन कलर का कुछ उसमें एक लेयर आता है, ठीक है। ओके, अगर हम लोग किसी भी आयरन को खुले में रख देते हैं, बारिश में रख देंगे, एक दिन भिगोएंगे, फिर आ, रखने के बाद एक दिन या फिर दो दिन बाद हमें देखने को मिलेगा कि आयरन के जो सरफेस है उसमें कुछ लेयर्स जम गया है। ओके, उसको हम लोग कहते हैं रास्टिंग। रास्टिंग जनरली ब्राउन कलर का होता है। देखो कहा गया है on exposure to moist air, moist air बोले तो गीला वाला हवा, ठीक है। The surface of iron is covered with a reddish brown deposit of hydrated ferric oxide is called rust. Rusting occurs due to the presence of impurity. Liquid water and oxygen is generally accelerated by the presence of carbon dioxide. Pure, pure iron does not rust. तो देखो रस्टिंग क्या है दोस्तों, रस्टिंग आपका एक्चुअली मैंने क्या कहा कि आयरन को अगर हम लोग खुले पे रख देंगे, मॉइस्ट एयर पे रख देंगे, ठीक है, तो जो आयरन का सरफेस होगा उसमें एक रेडिश ब्राउन का डिपॉजिट आएगा, किसका, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड का, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं रस्ट। अब रस्टिंग क्यों होता है, रस्टिंग होता है इम्प्यूरिटीज़ की वजह से। आयरन पे अगर कहीं इम्प्यूरिटीज़ है तो आयरन पे रस्टिंग आएगा, ठीक है। एंड लिक्विड वाटर या फिर ऑक्सीजन इसी प्रोसेस को, रस्टिंग का प्रोसेस को उसको और भी बढ़ा देता है, ठीक है। रॉड को अगर हम लोग पानी में भिगो के फिर रखेंगे तो फिर उसमें ज़्यादा ज़्यादा जल्दी से रस्टिंग आएगा, ठीक है। एंड क्या है, जो प्योर आयरन होता है उसमें कोई भी रस्टिंग नहीं होता है।
ओके, प्योर आयरन में रस्टिंग आपका नहीं होता है। अगर आयरन पे आपका इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है तभी उसमें रस्टिंग आएगा, ठीक है। देखो रस्टिंग को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, रस्टिंग को कैसे रोका रोका जा सकता है। पहला, metallic coating like galvanization, electroplating, tinning etcetera, ठीक है। तो लोहे के ऊपर अगर हम अगर हम लोग किसी दूसरे मेटल का लेयर लगा दिए या फिर कोटिंग कर देंगे कोटिंग कर देंगे तो फिर उसमें रस्टिंग नहीं आएगा, ठीक है। जैसे कि आप लोग साइकिल, बाईसाइकिल तो चलाते होंगे, तो बाईसाइकिल के हैंडल में देखिएगा वहाँ पे आपका एक कोटिंग रहता है, लोहे के ऊपर एक कोटिंग रहता है, ठीक है ना। उसको हम लोग कहते हैं क्या, गैल्वनाइजेशन या फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग से हम लोग उसको करते हैं, या फिर टीन का अगर लेयर दिया जाए तो उसको टीनिंग कहते हैं, ठीक है। इस तरह के दूसरे मेटल का लेयर चढ़ाया जाता है आयरन के ऊपर, ओके, इससे रोका जा सकता है। देन उसके बाद by using paints, varnishes, coal tar etcetera. तो लोहे को अगर हम पेंटिंग करके भी हम लोग उसको रोक सकते हैं उसका रस्टिंग, ठीक है, या फिर वार्निश यूज़ करके भी रख सकते हैं, या फिर कोल टार लगा के भी हम लोग यूज़ कर सकते, सॉरी उसका जो रस्टिंग है उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। देखिएगा कि जनरली गांव में ऐसा होता है, बहुत सारे घर टीन से बनाया जाता है, टीन सेट का घर होता है, तो टीन सेट बहुत दिन होने के बाद टीन में आपका रस्टिंग पर जाता है, ठीक है, रस्टिंग पर जाता है, तो उसमें हम लोग बाकी क्या करते हैं, टार बिछा, टार टार उसको उसमें हम लोग टार लगा देते हैं, ठीक है, कोल टार लगा देते हैं, तो वो आपका रस्टिंग को प्रिवेंट कर देता है, ठीक है ना। तो ये कुछ हो गया प्रिवेंशन का प्रोसेस। तो दोस्तों स्टील के बारे में बस हम लोगों को इतना ही पढ़ना है, ओके। अगर आपके पास थोड़ा किताब है केमिस्ट्री का तो फिर वहाँ पे अगर कोई दूसरा टॉपिक है, मतलब स्टील के बारे में और भी जानकारी है, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन काम है आपका पढ़ना, नॉलेज को गैदर करना। इस वीडियो से जितना भी आपको नॉलेज मिला, ठीक है, जितना भी पॉइंट मिले, आप सभी अगर याद रखते हैं तो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ओके। अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो उसके लिए किताब है, ओके, पूरा इंटरनेट रखा है, गूगल, पूरा गूगल है, तो आप वहाँ से भी जान सकते हैं। सारे प्रोसेस नॉलेज आप कहीं से भी ले सकते हैं, ठीक है, नॉलेज आप कहीं से भी ले सकते हैं। अगर आपका इंटरेस्ट हो नॉलेज लेने में तो डेफिनेटली बहुत सारे रास्ते खुले हैं, ठीक है ना दोस्तों। लेकिन अगर आपके सिलेबस के अनुसार मैं जाए तो इतना ही आपके लिए काफ़ी होगा, जितना मैंने यहाँ पे बताए हैं उतना ही काफ़ी होगा, ठीक है दोस्तों। चलो तो अपना स्टडी जो है बराबर करते रहना, थोड़ा सा फोकस करके स्टडी करना, ओके, क्योंकि देखो अब हम लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो हमें फालतू का इंजीनियर नहीं बनना है, हमें थोड़ा सा नॉलेज रखना है अपने आप के, ओके। क्योंकि जब हम लोग हमारे काम के फील्ड में जाएंगे, जब हमें काम करना होगा, अगर हमारे पास नॉलेज नहीं रहेगा फिर हम लोग सही तरह से काम भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, देश को डेवलपमेंट तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन देश को डुबा ज़रूर देंगे। तो ऐसा नहीं करना है, नॉलेज रखो, जो काम करोगे वो सही से करोगे, बिल्कुल कोई परेशानी नहीं होगा। लेकिन नॉलेज अगर नहीं होगा तुम भी, तो कोई भी काम तुम सही तरह से नहीं कर पाओगे, ठीक है ना दोस्तों। चलो, इसीलिए पढ़ाई बराबर करते रहना, नॉलेज को लेते रहना, कहीं से भी हो, यहाँ से यूट्यूब से हो, गूगल से हो, किताब से हो, कहीं से भी नॉलेज लेते रहना एंड नॉलेज को ठीक तरह से अपने दिमाग पे सेव करके रखना, ठीक है ना, क्योंकि फ्यूचर में सारे के सारे नॉलेज काम पे लगने वाला है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। ओके, चलो, थैंक यू वेरी मच।